Dear friends good morning हमें ये मैसेज आप लोग के समक्ष प्रस्तुत करने के लिए बहुत ही हर्ष हो रहा है, क्योंकि हमारे देश में जो G20 का देशों का कार्यक्रम कार्यक्रम प्रायोजित किया गया है, रखा गया है तो हमें अपार खुशी हो रही है जो कि हमारे देश में ऐसा प्रोग्राम हो रहे हैं। सो इसके लिए हम अपने सभी देशों एवं हमारे प्यारे भारत को बार बार नमन करता हूँ। और मैंने एक न्यूज़ पेपर में सुबह पढ़ा तो वही आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत करना चाहता हूँ, जो कि sefty ज़रूरा हो, ज़रूरत होता है हमारे लाइफ के लिए। Without safety nothing is life so I मैं प्रस्तुत कर रहा हूँ ये sefty से संबंधित न्यूज़। सो G20 शिखर सम्मेलन के मद्देनज़र सुरक्षा के लिहाज से हमारे अपने ही घरों में अपने टेरेस के छत पर जाने से रोक लगाया गया है। टेरेस पे जो हम इन गाज़ियाबाद में, शायद गाज़ियाबाद में, जो कि पाँच किलोमीटर के एरिया रेडियस में अपने घरों पे बने टॉयलेट्स या वॉशरूम use नहीं करेंगे। ऐसा उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ़ से किया गया है sefty के लिहाज से, क्योंकि जो हमारे फोर्स के जवान वहाँ पे तैनात रहेंगे टेरेस पे, आने वाली किसी भी आपातकालीन परिस्थिति से निपटने के लिए sefty रूल रेगुलेशन केवल जहाँ शिखा, शिखर सम्मेलन केंद्र से पाँच किलोमीटर एरिया के रेडियस में किया जाएगा, ऐसा राज्य सरकार ने फैसला किया है। गाज़ियाबाद में शायद ऐसा किया गया है क्योंकि उसी के इर्द गिर्द रखा गया है G20 शिखर सम्मेलन, बीस देशों का के प्रतिनिधि जो आने वाले हैं हमारे देश में, उनको आमंत्रित किया है भारत सरकार ने, या मीटिंग करके यहाँ रखा हुआ है। जी शिखर, G20 शिखर सम्मेलन का केंद्र जो बनाया गया है।
दोस्तों, G20 देशों की लिस्ट में हमारा प्यारा भारत, अमेरिका, रूस, Britain, Japan, Argentina, Canada, Brazil, France France, UK, United, South Africa, Kingdom, United Kingdom यानी यूके, चाइना, कोरिया आदि देशों के प्रतिनिधि शामिल हो रहे हैं। इसके लिए हमें, मैं सभी देशों के प्रतिनिधि या हमारे भारत की जनता की तरफ़ से मैं उनका सादर अभिनंदन करता हूँ, वंदन करता हूँ। और इस G20 में हमारा पड़ोसी देश पाकिस्तान शायद शामिल नहीं है, क्योंकि ये न्यूज़ चैनल के माध्यम से बोल रहा हूँ दोस्तों। तो यही हमारा मैसेज देने का मकसद था। आप लोगों के सामने प्रस्तुत किया, जो गलती हुआ उस होगा उसके लिए मैं, हमें बहुत खेद है। So thank you, good bye. जहाँ भी रहें सेफ्टी से रहें, सेफ्टी फॉलो करें, आगे की सोच रखें, आगे बढ़ने की मतलब हमारी तमन्ना होना चाहिए। कभी भी कठिन परिस्थिति में आप परेशान ना हो, आ, आगे बढ़ने की कोशिश करते रहें। Thank you दोस्तों, बाय।